एक तरफ केंद्र सरकार किसानों के साथ वार्ता कर रही है तो दूसरी तरफ पंजाब से हरियाणा में आने जाने वाले तमाम रास्तों पर बैरिकेडिंग कर दी गई है। तस्वीरें आप देख सकते हैं, यहाँ पर आरएएफ से लेकर तमाम पैरामिलिट्री फोर्सेज को तैनात किया गया है और खासी दिक्कत यहाँ पर लोगों को हो रही है। आप तस्वीरें देख सकते हैं कि पुलिस बड़ी संख्या में जगह-जगह पर तैनात की गई है और यहाँ पर ये नेशनल हाईवे 44 है जिसको ब्लॉक किया गया है। लोग आ रहे हैं और आप देखिए घना कोहरा भी है और लोगों को वापस यहां से मोड़ा जा रहा है। अमूमन पंजाब से हरियाणा पे जितने भी बॉर्डर्स हैं वहां पर इसी तरह की तस्वीर आ रही है और सुरक्षा इंतजामात कैसे हैं तस्वीरें आप देख सकते हैं। पैरामिलिट्री फोर्सेज को जो है, अ, सड़कों पर उतारा गया है। इसके अलावा पंजाब जाने वाले जो रास्ते हैं उन पर किस तरह के इंतजामात किए गए हैं ये आप देखिए। ये यहाँ पर बैरिकेडिंग की गई है, हालांकि ये बॉर्डर से पहले की तस्वीर है और ये देखिए जिस तरीके से बैरिकेडिंग की गई है, यहाँ पर कांटेदार तारों के बीच में बाकायदा पक्का मसाला भरा हुआ है, सीमेंट का मिक्सचर लगाकर यहाँ पर रोड रोलर यहाँ पर खड़ा किया गया है ताकि इसे कोई हटा ना सके। और इसके अलावा ये देखिए सीमेंट की बड़ी-बड़ी बैरिकेडिंग की गई है, सीमेंट की बैरिकेडिंग है, उसके बाद लोहे की बैरिकेडिंग है और उसके बाद कटीली तारें हैं और कटीली तारों के बीच में पक्का सीमेंट का मसाला भरा हुआ है। कुल मिलाकर एक तरफ किसानों ने ऐलान कर रखा है तो दूसरी तरफ आज केंद्रीय मंत्रियों के साथ किसानों की मीटिंग है। अगर ये मीटिंग सफल होती है तब भी लोगों को परेशानी हो रही है, अगर ये मीटिंग विफल हो जाती है तो तनाव बरकरार रहेगा और हरियाणा और पंजाब के जो बॉर्डर्स हैं वहां पर हालात कहीं ना कहीं अब चिंताजनक भी होते जा रहे हैं। कैमरामैन गुंजीत कुमार के साथ सत्येंद्र चौहान, शंभू बॉर्डर, aaj tak।